परिवारवाद के नारे से भाजपा के हाथों सुखराम परिवार छिटक रहा है। जुब्बल कोटखाई में चेतन बरागटा का टिकट कटने के बाद सुखराम परिवार अब सुरक्षित राजनीतिक भविष्य की तलाश में कड़ियाँ कांग्रेस से जोड़ने में लगा है। मंडी संसदीय उपचुनाव में एक ही पार्टी में साथ साथ चलने की बात कहने वाले पिता पुत्र यानी मंडी से सदर भाजपा विधायक अनिल शर्मा जल्द बड़ा धमाका कर सकते हैं। इस बात के संकेत मंडी लोकसभा सीट से प्रत्याशी प्रतिभा सिंह ने भी दे दिए हैं। वहीं अनिल के बेटे और कांग्रेस प्रदेश महासचिव आश्रय शर्मा ने कांग्रेस प्रत्याशी प्रतिभा सिंह का प्रचार शुरू कर दिया है। आज कांग्रेस प्रत्याशी और पूर्व सांसद प्रतिभा सिंह ने पूर्व केंद्रीय मंत्री पंडित सुखराम के गढ़ यानी सदर विधानसभा क्षेत्र में चुनाव प्रचार करके अपने लिए वोट मांगे। प्रचार के दौरान उनके साथ पूर्व प्रत्याशी रहे और पंडित सुखराम के पोते आश्रय शर्मा भी मौजूद रहे। टिकट की दौड़ से बाहर होने के बाद आश्रय की कांग्रेस से नाराजगी चर्चा में रही थी। वरिष्ठ कांग्रेस नेता कौल सिंह ठाकुर और कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष कुलदीप राठौर निशाने पर रहे और रैलियों बैठकों से गायब रहकर वे प्रतिभा सिंह के प्रचार का हिस्सा भी नहीं बने। आपको बता दें कि भाजपा के प्रदेश प्रभारी अविनाश राय खन्ना के साथ भी अनिल शर्मा मिल चुके हैं। आज प्रतिभा सिंह ने सदर विधानसभा क्षेत्र के बीर सदोह, भरगांव, गोखड़ा और पक्का परुआ में चुनावी सभाओं को संबोधित करके वोट मांगे। आश्रय शर्मा ने प्रतिभा सिंह के प्रचार में शामिल होकर उन्हें पूर्ण सहयोग का भरोसा दिलाया। उन्होंने सदर क्षेत्र की जनता से प्रतिभा सिंह को भारी मतों से जिताने की अपील की। वहीं इससे पहले प्रतिभा सिंह ने भाजपा पर भी जमकर निशाना साधा। इस मौके पर उनके साथ नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री, पूर्व मंत्री सुधीर शर्मा और सदर से पूर्व में कांग्रेस की प्रत्याशी रही चंपा ठाकुर सहित अन्य कांग्रेसी नेता भी मौजूद रहे। प्रतिभा सिंह का आज बड़ा बयान मीडिया में आया है, जिसमें उन्होंने सीधा सीधा कहा है कि आज मंडी प्रचार से पहले उनकी बात विधायक अनिल शर्मा से हुई थी और उन्होंने इस बात को लेकर आश्वस्त किया था आश्रय शर्मा उनके लिए प्रचार करेंगे और आज उन्होंने भरपूर प्रचार भी किया है। मतलब मंडी में जिस बात की आशंका जताई जा रही है, कहीं ना कहीं अब बात पूरी होती नजर आ रही है। और जिस तरह से पंडित सुखराम परिवार बार-बार इस बात का ऐलान कर रहा है कि वो एक ही पार्टी में बैठकर अब अगली राजनीतिक पारी खेलेंगे, तो कहीं ना कहीं अब उस राजनीतिक पारी में पार्टी कौन होगी, इसको लेकर संकेत निकल कर आने लगे हैं।
शर्मा का आज चुनाव प्रचार में निकल कर आना कहीं ना कहीं इस बात की तस्दीक करता है कि अब कांग्रेस पार्टी से ही परिवार अपनी राजनीतिक गतिविधियों को आगे बढ़ाएगा। और इसके साथ जैसा कि परिवार बार बार कह रहा था कि एक ही पार्टी से चुनाव लड़ा जाएगा, तो कहीं ना कहीं अगली राजनीतिक पार्टी अब परिवार ने कांग्रेस को चुन लिया है। ये बात कहने में अब कोई अतिशयोक्ति नहीं है। हालांकि अगर हम राजनीति की बात करें तो राजनीति में कुछ भी तय नहीं होता है, लेकिन मौजूदा जो हालात इस समय मंडी लोकसभा क्षेत्र के उपचुनाव में बने हुए हैं और सुखराम परिवार के ऊपर सबकी निगाहें थी, उस स्थिति में कहीं ना कहीं आज अनिल शर्मा ने आश्रय शर्मा के माध्यम से स्थिति को स्पष्ट कर दिया है और अब इस स्थिति के अनुसार सुखराम परिवार एक बार फिर अपनी मूल पार्टी में रहकर ही राजनीति करता नजर आएगा। वे इस बात को लेकर कहीं ना कहीं अनिल शर्मा ने भी आज स्पष्ट कर दिया है कि वे चुनाव प्रचार में निकले हैं और आश्रय शर्मा ने भी ये बात कही और दोनों परिवारों के बीच में इस तरह का चुनावी माहौल चलता रहता है, लेकिन वे कांग्रेस पार्टी के साथ है और कांग्रेस पार्टी को मजबूत करने के लिए दिन रात एक कर देंगे। प्रतिभा सिंह के एक बयान ने राजनीतिक सरगर्मियां प्रदेश में तेज कर दी हैं। प्रतिभा सिंह ने कहा कि उनकी अनिल शर्मा से बात हो गई है और वे कांग्रेस के साथ है। इस बयान के बाद से प्रदेश में राजनीतिक माहौल गर्मा गया है। आगामी समय में देखना ये होगा कि अनिल किस ओर जाते हैं, कांग्रेस का साथ निभाते हैं या फिर फिर से भाजपा का दामन थामते हैं। इस पर सभी की निगाहें टिकी होंगी।